Hello guys, welcome to Sagar robotics. आज की इस वीडियो के अंदर हम ये जो पुराना dc motor आप देख रहे हो इसका यूज़ करके काफ़ी पावरफुल सा जनरेटर बनाने वाले हैं। ये जो पुराना dc motor है ये आपको पुरानी काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर ईजिली मिल जाएगा, जैसे कि हमारा पुराना DVD player हो गया, पुराना वो जो घूमने वाला डिस्को लाइट होता है इस तरीके का कोई लाइट हो गया, कोई पुराना छोटा वॉकमैन हो गया या फिर कोई खिलौना हो गया। इस तरीके के काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर आपको इस तरीके का एक dc motor देखने को काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है। तो इसका एक जो वायर है वो टूट चुका है और एक जो वायर है वो बचा हुआ है, लेकिन ये जो बचा हुआ वायर है इसकी भी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, इसको भी मैंने तोड़ दिया क्योंकि अब तो ये dc motor जो है किसी भी काम की नहीं रही है, पूरी तरीके से बेकार हो चुकी है। तो इसी का यूज़ करके हम एक 3 phase generator बनाने वाले हैं। तो इसको 3 phase generator बनाने के लिए सबसे पहले इस मोटर को ओपन करना होगा। तो इस मोटर को ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ लॉक्स दिए गए दिख रहे होंगे। ये रहा 1, 2, 3 और एक 4, इस तरीके के 4 लॉक्स दिए गए होते हैं। जो मोटर है वो फ्रीली मूव करता है, सिर्फ इसका वायर डैमेज हो गया था इस वजह से मोटर बेकार हो चुका है क्योंकि इसमें वायर नहीं बैठते। तो चलो इसको यहाँ से ओपन करते हैं और इसका पीछे का ढक्कन खोल लेते हैं और फिर देखते हैं कि इसको क्या करना है। तो गाइज अब इस मोटर को ओपन करने के काफ़ी सारे तरीके हैं। जैसे कि पहला तरीका, आप इस तरीके से जो कटर होती है, जो हमारी साइड कटर, उससे ये जो लॉक्स है इनको कुछ इस तरीके से ओपन कर सकते हो। या फिर दूसरा तरीका, इस तरीके की कोई फाइल ले सकते हो और इससे ये जो लॉक्स है इनको घिसकर खोल सकते हो, पूरा घिस सकते हो। या तीसरा तरीका, एंगल ग्राइंडर से इन लॉक्स को मतलब घिसकर खोल सकते हो, या फिर कोई पेचकस रखकर जो हथौड़ी है उससे पीट के भी इन लॉक्स को खोल सकते हो। तो चलो मैं जल्दी जल्दी इन लॉक्स को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद हम देखते हैं कि लॉक्स ओपन हो जाने के बाद हमें क्या प्रोसीजर करना है। तो गाइस इसके नीचे के जो लॉक्स थे वो खुल चुके हैं। अब हल्का हल्का जो शेफ्ट है उसको पीटना है जिससे कि पीछे का जो कवर है वो खुल जाए। तो अब इसके जो पार्ट है वो पूरी तरीके से निकल चुके हैं। ये देख सकते हो आप मैग्नेट वाला पार्ट, यहाँ पे आपको मैं चिपका के भी दिखा देता हूँ। ये जो है राउंड वाला मैग्नेट का पार्ट है, तो इसका तो हमें फ़िलहाल काम है। और ये जो इसका रोटर का भी हमें इसके अंदर काम है। और एक पार्ट ये नीचे का जो कि ब्रश लगे हुए होते हैं, इसका कोई काम नहीं है तो इसको फ़िलहाल फेंक देते हैं। और अब यहाँ पे क्या करना है कि ये जो रोटर है और शेफ्ट है इसको हल्का हल्का इस तरीके से पीटना है, मतलब नीचे की साइड से थोड़ा सा शेफ्ट बाहर के साइड में आना चाहिए। तो इसको किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पे ऐसे हम इसी के ऊपर रखते हैं और इसको ऊपर की साइड से हल्का हल्का पीट। तो गाइज अब आप देख सकते हो कि जो शेफ्ट थी वो नीचे की साइड में हल्की सी आ चुकी है। तो अब यहाँ पर हमें इसके बाद लेनी है एक इस तरीके की PVC sheet, जो कि अच्छी क्वालिटी की मोटी वाली होनी चाहिए और अच्छे हार्ड PVC की बनी हुई होनी चाहिए। मेरे पास इस तरीके की PVC sheet नहीं थी, इसलिए मैंने क्या किया, दो PVC sheet ली और उनको एक दूसरे के ऊपर चिपका के एक मोटी PVC sheet बना ली। अब हमें इसके बिल्कुल मिड सेंटर में इसको कुछ इस तरीके से चिपकाना है। तो इसको चिपकाना नहीं है, मतलब होल करके इसके अंदर बिठाना है। तो उसके लिए इसके मिड में एक होल करना पड़ेगा और चारों साइड में 4 होल करने पड़ेंगे, जिससे कि ये जो है कहीं पे भी हम जनरेटर को फिक्स कर सकेंगे। तो चलो सबसे पहले हम मार्किंग लगा लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे छेद करते हैं और इसको यहाँ पे बीच में चिपका देते हैं।
It's not a game, it's a rage thing.
तो गाइज इसके अंदर छेद हो चुके हैं। ये जो छेद है इनको मैं 3-3 mm का कर लूँगा और ये जो है इसको इस तरीके से इसके अंदर बिठा के चिपका लूँगा। लेकिन इसको यहाँ पे चिपकाने से पहले हमें ये जो 3 पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये देखो, ये 1, ये 2 और ये इस साइड में 3, इस तरीके के जो तीनों पॉइंट दिख रहे हैं जहाँ पे तीनों कॉइल कनेक्टेड है। तो यहाँ पे हमें 3 वायरें पहले सोल्डर करनी पड़ेंगी। तो मैं 3 वायरें सोल्डर कर लेता हूँ और वायरों को सोल्डर करने के बाद इसको यहाँ पे ऐसे लगा के चिपका देता हूँ और तीनों वायरों को यहाँ से कहीं से बाहर निकाल लेता हूँ। उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है।
तो गाइज मैंने यहाँ पर इसके साथ 3 वायरें जो थी उनको सोल्डर करना था, जो मैंने आपको बोला था उसी तरीके से तीनों वायरों को सोल्डर कर दिया है। और उसके बाद ये जो नीचे वाला पीस है इसके ऊपर हम इसको कुछ इस तरीके से लगा देते और ये जो वायरें इनको यहाँ पर इस तरीके से चिपका लेते हैं। तो चलो जल्दी से हम इनको फेविक्विक से ऐसा चिपका लेते हैं। तो गाइस ये कुछ इस तरीके का हमारा यहाँ पर चिपक चुका है। अब जो ऊपर वाला हमारा कवर है जिसके अंदर मैग्नेट लगी हुई है, इसको हमें कुछ इस तरीके से लगाना पड़ेगा और इसको इस तरीके से राउंड राउंड घुमाना पड़ेगा। लेकिन ये क्या होता है कि ये जो वायर है इनके कांटेक्ट में और नीचे की प्लास्टिक की शीट है उसके कांटेक्ट में आ जाता है और इस तरीके से फंस जा रहा है। तो अब हम एक काम करना पड़ेगा, इसके अंदर का जो मैग्नेट है उसको निकाल के इसको यहाँ पे ये जो आपको एक इस तरीके का नाली टाइप का गड्ढा टाइप का दिख रहा है, तो यहाँ से इसको सीधा का सीधा चारों ओर से कट कर लेना पड़ेगा। तो चलो मैं इसको जल्दी से कट कर लेता हूँ। तो कट करने से पहले ये जो मैग्नेट है उसको रिमूव करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम मैग्नेट को रहने देते हुए इसको कट कर देंगे तो ये जो सारा लोहे का जो भी कुछ निकलेगा पतला पतला वो सब कुछ इस मैग्नेट पे चिपक जाएगा और फिर ये मैग्नेट यहाँ पे जैम हो जाएगी। तो चलो पहले मैग्नेट को निकाल लेते हैं, उसके बाद इसको मैं इस तरीके से कट कर लूँगा इस लाइन की सहायता से। तो ये इसकी जो मैग्नेट थी वो बाहर की साइड में निकल चुकी है, इसके अंदर रबड़ टाइप की मैग्नेट निकली है, देखो आप देख सकते हो। तो अब चलो इसको जल्दी से हम यहाँ से कट कर लेते हैं। तो गाइज इसको यहाँ से मैंने इस तरीके से कट कर दिया है और अब इसकी जो अंदर की मैग्नेट हमने निकाली थी उसको फिर से लगा देते हैं।
तो गाइज हमारी जो मैग्नेट थी वो इसके अंदर अच्छे से लग चुकी है और अब हमारा ये जो जनरेटर है ये वर्किंग के लिए रेडी है। तो सिंपली आप इसको इस तरीके से कैसे भी घुमाएंगे तो ये जो है तीनों वायरों में से 3 फेज आउटपुट हमें देने वाला है। तो यहाँ पे इसको घुमाने के लिए आप यहाँ पे इसके ऊपर एक पुल्ली भी चिपका सकते हैं या फिर इसी के ऊपर पुल्ली बना सकते हो। तो इसके ऊपर बेल्ट लगा के या फिर कोई गियर लगा के आप इसको घुमा सकते हो या फिर साइकिल के अंदर या फिर कहीं पे भी आप इसको फिट कर सकते हो। तो चलो अब मैं आपको इसकी टेस्टिंग दिखा देता हूँ कि इसमें से वोल्टेज भी आ रहा है या नहीं। तो अब तो इसको यहाँ पे किसी भी दो वायरों के साथ हम यहाँ पर एक इस तरीके का ब्लू कलर का एलईडी अटैच कर देते हैं। आपको पता होगा कि जो रेड कलर का एलईडी है उसको काफ़ी कम पावर लगती है और जो ब्लू कलर का एलईडी है उसको जलने के लिए काफ़ी ज़्यादा पावर लगती है। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने ब्लू कलर का एलईडी लिया है जिससे कि ज़्यादा पावर लगे और हमें पता चले कि हमारा जो जनरेटर है ये अच्छे से पावर निकाल रहा है कि नहीं। तो इसमें से जो है एसी वोल्टेज निकलेगा, इसलिए आप एलईडी को उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो जैसे ही मैं इसको घुमा रहा हूँ तो हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है। मतलब इसको घुमाने के लिए फ़िलहाल मेरे पास कुछ नहीं है, इसलिए मैं इसको हाथ से ही घुमा रहा हूँ। अगर आप इसको किसी चीज़ से स्पीडली घुमाते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा पावर निकालेगा। आपको दिख नहीं रहा होगा शायद, मैं यहाँ पे जो है लाइट बंद करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर हमारी एलईडी अच्छे से जल रही है और अब हम इसकी जो वाइट वायर है उसको निकाल के दोनों जो रेड वायर है उनके साथ अटैच करके देखते हैं कि उनके ऊपर भी चलती है या नहीं। तो यहाँ पे ये एक वायर रेड वायर के साथ कनेक्शन हो गया और अब ये जो दूसरी वाली रेड वायर है इसके साथ भी लगा देते हैं, मतलब दोनों रेड वायर के साथ भी देख लेते हैं। ये 3 फेज है, मतलब आप इससे 3 करंट एक साथ में निकाल सकते हो। तो आप 3 फेज से 1 फेज कन्वर्टर जो होता है डायोड वाला उसका इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे कि और ज़्यादा आपको पावर मिलेगी। लेकिन फिलहाल हम इसी को लगा के टेस्ट कर लेते हैं। जब दोनों रेड वायर के साथ मैंने अटैच कर दिया है, अब घुमा के देखते हैं कि जो लाइट है वो जलती है या नहीं। तो आप लाइट की तरफ देखना, देखो हमारी जो लाइट थी वो जल चुकी थी। देखो हमारी जो लाइट है वो काफ़ी बढ़िया से जल रही है इतना स्लोली घूमने के बाद, क्योंकि आपको पता है कि हाथ से कितना ही ज़्यादा घुमा सकते हैं। कुछ नहीं, काफ़ी ज़्यादा स्लोली घूम रहा है, लेकिन काफ़ी बार आपको कैमरा के अंदर लाइट दिख भी नहीं रही होगी और कम भी दिख रही होगी, क्योंकि जो कैमरा की फ्रेम रेट है वो और यहाँ पे इसकी स्पीड मैच हो जा रही है, जिसके कारण एलईडी आपको ठीक से दिख नहीं रही है। तो गाइस उम्मीद है आपको ये जो छोटा सा जनरेटर प्रोजेक्ट है ये अच्छा लगा होगा। आप इसको स्कूल के अंदर भी बना कर ले जा सकते हो या फिर ऐसे भी यूज कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।